C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब, Sitar.
सबक नंबर चौदह। नीम का पेड़। सफा नंबर 122। एक दिन राशिद Kulhaadi लेकर जंगल गया। नीम के पेड़ को काटने लगा। भारी Kulhaadi चलाते हुए जब वो थक गया तो उसी नीम के पेड़ के साए तले Araam से बैठ गया। जैसे ही उसकी आँख लगी तो उसने किसी के कराहने की आवाज़ सुनी। इधर-उधर देखा, लेकिन कोई नज़र नहीं आया। सोचने लगा, कौन हो सकता है जो करा रहा है? सफा नंबर 123। ये सोचते हुए फिर Kulhaadi हाथ में ली और बड़बड़ाने लगा, होगा कोई, मुझे क्या? जैसे ही उसने Kulhaadi को दरख्त पर मारा तो उसके कानों में एक आवाज़ आई, ठहरो, तुम नहीं जानते हो मैं तुम्हारे कितने काम आ सकता हूँ। मेरी पत्तियाँ सूरज की तेज धूप को ज़मीन तक पहुँचने से रोक लेती हैं और मेरी छांव की ठंडी हवाओं में थके हारे लोग Araam करते हैं, जैसा कि तुम खुद अभी अपनी थकान दूर कर रहे थे। सफा नंबर 124। मेरी पत्तियाँ इतनी oxygen बनाती हैं कि अगर आप इतनी oxygen बाजार से खरीदोगे तो कई हजार रुपयों में भी नहीं मिलेगी। ऐ Naddan, अपने घर के कपड़ों के संदूक खोल कर देखो, उसमें तुम्हारी अम्मी ने मेरी Sookhi Pattiya रखी हुई होंगी, क्योंकि मेरी सूखी पत्तियों से कपड़ों में कीड़ा नहीं लगता। मेरी सूखी पत्तियाँ कीड़ों से अनाज की भी हिफाजत करती हैं। इसके अलावा मेरी सूखी पत्तियों का धुआँ करने से Makhi-Machhar और बहुत से कीड़ों से भी निजात मिलती है। मेरी छाल भी बहुत काम की है। इसको पीस कर दवाएँ बनाई जाती हैं, जिसके खाने से खून साफ होता है और पेट के कीड़े मर जाते हैं। मेरी पत्तियों को उबालने के बाद उससे अगर नहाया जाए तो खारिश, फोड़े, फुंसी, खुजली वगैरह जैसे जिल्दी इमराज से भी निजात मिल सकती है। मेरे फल को निबौली या निमकौली कहते हैं। इसकी Guthli से Tel निकाला जाता है। इस Tel से बना हुआ साबुन भी फोड़े और फुंसियों के लिए बहुत मुफीद है। क्या तुमने कभी मेरी नरम नरम टहनी की मिसवाक से दांत साफ किए हैं? ये Kadwi तो जरूर होती है, लेकिन दांतों के लिए बहुत Faydemand है। इससे न सिर्फ दांत मजबूत होते हैं, बल्कि उनमें कीड़े भी नहीं लगते और दांतों का पीलापन भी दूर हो जाता है। इसके अलावा अगर तुम्हें कभी बुखार आ जाए तो मेरी जड़ें उबालकर पी लेना, बुखार दूर हो जाएगा। सफा नंबर 125।
देखा Naddan, मैं तुम्हारे कितने काम आ सकता हूँ, तो तुम मुझे काट कर क्या करोगे? राशिद हैरत भरी निगाहों से नीम के पेड़ को देखता रहा। वो गहरी सोच में डूब गया। पेड़ आदमी की आवाज़ में बोल नहीं सकता, फिर ये क्या माजरा है? वो यही सोचते हुए घर जाने के लिए मुड़ा तो देखा कि एक Bujurg उसके पीछे खड़े थे और कहने लगे, बेटा, ये पेड़ बेज़बान होते हैं, कुछ बोल नहीं सकते हैं, लेकिन पेड़ की तरफ़ से मैंने तुम्हें नीम के फ़ायदे बता दिए हैं। हर पेड़ में कुछ ना कुछ खूबियाँ होती हैं। ये सुनने के बाद राशिद ने अहद किया कि आज के बाद कभी किसी पेड़ को काटने की कोशिश नहीं करूँगा और ना किसी को काटने दूँगा। सफा नंबर 126। मश्क, पढ़िए और समझिए। तले, नीचे। तपिश, गर्मी। Karahana, तकलीफ़ से निकलने वाली धीमी आवाज़। छांव, साया। माजरा, वाकया। Naddan, नासमझ। खारिश, खुजली। निजात, छुटकारा। अहद, पक्का इरादा। हैरत, ताज्जुब। टहनी, छोटी शाख। सफा नंबर 127। सोचिए और बताइए। एक, नीम की Guthli के क्या फ़ायदे हैं? दो, नीम की छाल किस किस काम में इस्तेमाल की जाती है? तीन, नीम के पत्तों का धुआँ किस काम आता है? चार, मिसवाक करने से क्या होता है? पाँच, राशिद ने क्या अहद किया? असातिज़ा के लिए हिदायत। कहानी को मुनासिब लबो लहजे और अदायगी के साथ पढ़कर सुनाया जा सकता है। Neem ka ped कहानी को तलबा से उनके लफ्जों में लिखवाया जा सकता है। सफा नंबर 128। खाली जगहों में सही लफ्ज चुनकर लिखिए। दिए गए अल्फाज हैं साबुन, मिसवाक, संदूक, बुखार, Kadwi. एक, अपने घर जाकर गर्म कपड़ों के खाली जगह को खोलकर देखो। दो, नीम की टहनी खाली जगह होती है। तीन, नीम के Tel से बना हुआ खाली जगह फोड़े फुंसी को ठीक करता है। चार, अगर तुम्हें खाली जगह आ जाए तो मेरी जड़ें उबाल कर पीना। पाँच, नीम की नरम नरम टहनियाँ खाली जगह के काम आती हैं। दिए गए अल्फाज को बुलंद आवाज़ में पढ़िए और खुशखत लिखिए। oxygen, खारिश, निबौली, तपिश, मिसवाक, पत्तियाँ। सफा नंबर एक सौ उनतीस। दिए गए नक्शे से मंदरजा ज़ेल अल्फाज तलाश कीजिए। दिए गए अल्फाज हैं करा, जर्दी, नहर, टहनी, बुखार, अदा, जंगल। यहाँ एक नक्श दिया गया है जिसमें अलग-अलग हर्फ मौजूद हैं। हर्फ हैं जीम, नून, गाफ, लाम, टे, हे, नून, ये, काफ, रे, अलिफ, हे, जे, रे, दाल, ये, बे, खे, अलिफ, रे। दिए हुए अल्फाज के मुतजाद लिखिए। पीछे, Kadwi, खुशी, नुकसान, Naddan. सफ़ा नंबर 130। नीम के बारे में चंद जुमले लिखिए। पहेली, टांगे चार मगर बेकार, चलना फिर भी है दुश्वार।
अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की उर्दू की समई दरसी किताब Sitar. समय रिकॉर्डिस्ट मयंक कुमार। निर्माण सहयोग चेतना शर्मा। समई फनकार सुंबुल शकील और फरहान अली नकवी। हिदायत और तख्लीक कार विमलेश चौधरी। ये किताब C I E T N C E R T New Delhi Bharat के ज़रिए पेश की गई।